Hello guys, welcome you to the Government Jobs Library YouTube channel. So friends, ये S H G S S C G D की कट ऑफ का एनालिसिस है और सारा ही ऑफिशियल डाटा फैक्ट बेस का बेस पर आधारित है। तो जिनके नंबर कम भी बन रहे हैं वो भी इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि आपके नंबर इतने कम बन रहे हों कि आपका सिलेक्शन ही ना हो। ये स्टेट वाइज है, तो वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बताएं वीडियो आपको कैसी लगी है। ऑल the best, ठीक है ना फ्रेंड। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सकते हैं इसको। चलिए देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे वैकेंसीज। सबसे पहले कट ऑफ में सबसे बड़ा फैक्टर होता है वो नंबर ऑफ वैकेंसीज का होता है। वैकेंसीज कितनी है ये डिसाइड करेगी कट ऑफ कितनी जाएगी। अब देखो ये 2021 की वैकेंसीज है। टोटल वैकेंसीज हम देखेंगे यहाँ पर। टोटल वैकेंसीज थी पच्चीस हज़ार दो सौ इकहत्तर, ठीक है। टोटल वैकेंसी यहाँ पर पच्चीस हज़ार दो सौ इकतीस इकहत्तर थी, ऑफिशियल है। और 22 में अगर वैकेंसीज की बात करें तो हमारे पास हैं पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी वैकेंसी। वैकेंसीज के मामले में करीब दो गुना, दो गुना से थोड़ा ही कम, दो गुना वैकेंसीज हैं। तो इसका बहुत ज़्यादा कट ऑफ पे फर्क पड़ने वाला है, आप सोच भी नहीं सकते कितना फर्क पड़ेगा। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं 2021 और 2022 का हम जब कंपैरिजन करेंगे तो हम क्या पाएंगे, देखो इसमें पैटर्न में पहली बात तो पैटर्न में चेंज हुआ है, पैटर्न में बदलाव हुआ है। 2021 में 100 क्वेश्चन पूछे जाते थे और 90 मिनट का आपको टाइम दिया जाता था, 100 क्वेश्चन के लिए 90 मिनट का। लेकिन 2022 में नंबर ऑफ क्वेश्चंस 80 कर दिया गया, नंबर ऑफ क्वेश्चंस 20 ब-, कम किया गया और टाइम आपका कर दिया गया 60 मिनट, मतलब 30 मिनट का टाइम कम कर दिया गया। अगर आप इन 20 क्वेश्चंस में देखें तो 5 आपके मैथ्स के होंगे, 5 रीजनिंग के होंगे, 5 हिंदी के होंगे और 5 क्वेश्चन जीएस के होंगे। तो अब आप हमें बताओ मैथ्स और रीजनिंग के 5-5 क्वेश्चन में कितना टाइम लगेगा? ज़्यादा ज़्यादा 5-5 मिनट, तो 10 मिनट मान लो। और इन 5 जीएस और 5 हिंदी के क्वेश्चंस के लिए 5 मिनट और मान लो, दोनों के क्वेश्चन के लिए 15 मिनट। लेकिन टाइम कितना कम हुआ यहाँ पर, 30 मिनट पूरा टाइम कम हुआ है। इसका मतलब है यहाँ पर टाइम कम है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा हैं, इसलिए इसका बहुत ज़्यादा कट ऑफ पे प्रभाव पड़ेगा। यही कारण है कि बच्चों के बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं हो पा रहे हैं, मैथ्स आसान आ रहा है फिर भी बच्चे नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है। ठीक है, बात समझ में आई। ये सबसे बड़ा फैक्टर है आपको, एक तो नंबर एक तो वैकेंसीज है और दूसरा फैक्टर है आपका ये जो टाइम मैनेजमेंट का फैक्टर है, जो टाइम आपको इस बार कम दिया गया है उसका कट ऑफ पे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने वाला है। अब हम आपको दिखाते हैं 2021 की ऑफिशियल कट ऑफ, ऑफिशियल जो एसएससी ने जारी किया था। ठीक है, अब वो बताते हैं। देखो 2021 का सबसे ज़्यादा कट ऑफ आपको पता है <coughs> SSF का जाता है। SSF जो सर्विस है हमारी फोर्स वाले सचिवालय सेवा में जो फोर्स होता है उसकी जो सर, सर्विस है उसका कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाता है, दिल्ली में पोस्टिंग होती है। अब देखो उसकी कट ऑफ आपको यहाँ पर दिखाई जा रही है। ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ थी 67, एस सी की चौंसठ, एस टी की इकसठ, ओ बी सी की 70 और यू आर की 72। ये ऑफिशियल है, इसमें हमने कुछ नहीं किया है, ठीक है। दूसरी बात, ये मेल की थी, ये मेल की कट ऑफ थी, सॉरी ये फीमेल की कट ऑफ थी, और आप देख सकते हैं मेल की, मेल की और फीमेल में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। हाँ अंतर तो रहता ही है। देखो आप यहाँ पर देख लो मेल की, मेल की भी आप कट ऑफ देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये कट ऑफ कितने में, ये कट ऑफ है आपका 100 मार्क्स के अंदर, ये मार्क 100 मार्क्स के अंदर आपका कट ऑफ है। अगर 100 मार्क्स के अंदर आपका 70 नंबर कट ऑफ जाता है, इसका सीधा सा मतलब हुआ कट ऑफ कितना हुआ, 70%, 70% कट ऑफ हुआ। अब अगर हम इस बार के कंपैरिजन करें, हमारा 160 नंबर का पेपर है, अगर इसका हम 70% निकालें तो सोलह सत्ते एक सौ बारह, एक सौ बारह नंबर बनते हैं आपके कट ऑफ के लिए। और 112 का मतलब हुआ 56 क्वेश्चन। और ये 56 क्वेश्चन कौन से हैं आपको पता है, ये SSF की सर्विस के लिए, SSF की सर्विस के लिए आपका 56 क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है, और वो भी इसकी वैकेंसीज बहुत ज़्यादा कम होती है, इसलिए इसका कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है, सबसे ज़्यादा इसी का जाता है, और वो भी बहुत हाई लेवल का जाता है। तो इसमें आपको 56 क्वेश्चंस की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। ये ओबीसी का है, यूआर का ओबीसी से दो ही ज़्यादा है तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं। एससी एसटी ईडब्ल्यूएस वाले और भी इसमें कम कर सकते हैं। तो आपने देखा यहाँ पर 56 क्वेश्चन बन रहा है, और इसमें ये वाला फैक्टर नहीं जुड़ा है, जो नंबर ऑफ वैकेंसीज इतनी ज़्यादा है, ये तो हमने सीधे कैलकुलेशन निकाला। नंबर ऑफ वैकेंसीज और टाइम मैनेजमेंट वाले दोनों फैक्टर अगर इसमें हम लगा दें तो 45 के आसपास ये कट ऑफ बनेगा जाके, ठीक है। आप भी इतना तो समझ ही सकते हैं, इतना सोच सकते हैं आप भी, ठीक है। अब आगे देखते हैं। अब आगे ये जनरल बात है कि पेपर एग्जाम्स हो रहे हैं, पेपर कैसे आ रहे हैं, सारे पेपर सारे सेक्शन में इजी टू मॉडरेट आ रहे हैं। और अगर आप 55 से 66 के बीच में या 55 से ज़्यादा अटेम्प्ट करते हैं तो आपका गुड अटेम्प्ट में काउंट किया जाएगा। ये गुड अटेम्प्ट इसलिए है क्योंकि इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं, हम सही सही करके आएंगे फिर भी गलत हो जाते हैं, सबके होते हैं, आपके साथ नहीं सबके साथ होता है। तो अगर आप 55 से ज़्यादा 55 प्लस अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आपका एक अच्छा अटेम्प्ट माना जाएगा, ठीक है।
अब बात करते हैं कट ऑफ की। अब देखो, अब यहाँ से ध्यान से सुनो, एकदम ध्यान से सुनना है यहाँ पर, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना है, बिना स्किप किए हुए कतई वीडियो को स्किप नहीं, ये नहीं देख लिया कि भाई हमारे राज्य की कट ऑफ कौन सी है, देख लिया भाग गए, नहीं, पूरी बात नहीं समझ में आएगी। और दूसरी बात यहाँ पर ये है कि हम इसके बाद में सर्विस वाइज कट ऑफ लेके आ रहे हैं। सारी जितनी भी छः सात सर्विस हैं हमारी जीडी में, उनकी सबकी अलग अलग कट ऑफ लेकर आ रहे हैं। तो आप अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिल जाए जब भी कोई इन्फॉर्मेशन आए। तो अब देखो, यहाँ पे जो राज्य होते हैं, सारे राज्यों की अलग अलग कट ऑफ जाती है, अलग अलग कट ऑफ जाती है। कुछ राज्यों की बहुत ज़्यादा कम जाती है, कुछ की मीडियम में रहती है, कुछ कुछ राज्यों की बहुत ज़्यादा हाई जाती है। ठीक है, तो हमने उन राज्यों को एक एक कैटेगरी बनाकर लिखा हुआ है। ये पूरा एनालिसिस के बाद में हुआ है, हवा हवाई यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो आप ध्यान से देखिए, देखो अगर आप अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, पुदुचेरी, त्रिपुरा, तमिलनाडु और कर्नाटका, ये सारे एक कैटेगरी में आएंगे कट ऑफ के मामले में। कट ऑफ के मामले में अगर इनमें आते हैं तो अगर आप मेल हैं तो 25 प्लस और फीमेल हैं तो 22 प्लस। ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस। अगर आपके 25 से ज़्यादा क्वेश्चन सही हो रहे हैं और फीमेल हैं तो 22 से ज़्यादा क्वेश्चन सही हो रहे हैं, तो आप एकदम सेफ जोन में हैं। आगे की तैयारी करना शुरू कर दीजिए, रनिंग वनिंग की जो भी तैयारी करनी है आपको करना शुरू करिए, आपको कोई भी रोकने वाला नहीं है। अगर आप इन राज्यों से हैं, अंडमान निकोबार आइलैंड, आसाम, चंडीगढ़, दादरा एंड नगर हवेली और गोवा, केरला, इन राज्यों से हैं, अगर आप मेल हैं तो 31 प्लस और फीमेल हैं तो 26 प्लस क्वेश्चंस अगर आपके सही बन रहे हैं, आपको लगता है कि इतने क्वेश्चन सही हो जाएंगे, तो आप आगे की तैयारी आंख बंद करके करना स्टार्ट कर दीजिए। ठीक है, कट ऑफ इससे भी कम हो सकता है कुछ, लेकिन इससे ज़्यादा जाने का कोई भी चांस बनता ही नहीं है। आप इतनी बात मान के चलिए। आंध्र प्रदेश, सिक्किम, तेलंगाना से अगर आप हैं <coughs> तो अगर आप मेल हैं तो 33 और फीमेल हैं तो 30 क्वेश्चंस आपके अगर सही हो रहे हैं माइनस मार्किंग काट के, तो आप एकदम सेफ जोन में हैं। इस स्लाइड के बाद में हम बताएंगे SSF की कट ऑफ कितनी जाएगी, क्योंकि बाकी सर्विसेज का कट ऑफ अलग होता है, SSF का अलग होता है, वो भी हम बताएंगे। छत्तीसगढ़, गुजरात, जम्मू कश्मीर, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा से अगर आप हैं, इनमें से किसी भी राज्य में से हैं, तो अगर आप मेल हैं तो 35 प्लस और फीमेल हैं तो 32 प्लस। अगर आपके नंबर सही हो रहे हैं, क्वेश्चन सही हो रहे हैं, तो आप एकदम निश्चिंत रहिए, बिना किसी बहकावे में आए हुए आगे की तैयारी शुरू करिए। यूट्यूब पर बहुत बवाल चल रहा है, उससे बचिए प्लीज। पंजाब, पंजाब से अगर आए तो मेल हैं तो 38 और फीमेल हैं तो 34। महाराष्ट्र की अगर बात करें तो मेल हैं तो 40, फीमेल हैं तो 36। अगर आप इस कैटेगरी में आ रहे हैं और इससे ज़्यादा, और एक बात बात यह है कि ये यूआर कैटेगरी की कट ऑफ है, यूआर कैटेगरी की महिला पुरुष हमने अलग अलग कर दिया है, लेकिन बाकी कैटेगरी से अगर आप ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, इन इन सब में से किसी से हैं एस सी एस टी तो आप <laughs> इसमें अपना कम भी कर सकते हैं। ओबियसली कम जाएगा, सबसे ज़्यादा यू आर का ही जाता है। आप इसमें से अपना कम कर लें जितना भी है, आप इतना तो आइडिया लगा ही लेंगे आप कितना कम जाता है, नहीं तो पिछले वाले कट ऑफ से ओबीसी वाले कम से कम दो से तीन क्वेश्चन कम कर लें, यू आर से, ईडब्ल्यूएस वाले दो से तीन क्वेश्चन कम कर लें, एससी वाले तीन से पाँच क्वेश्चन कम कर लें और एसटी वाले पाँच से छः क्वेश्चन आप कम कर लें इन कर, इस कट ऑफ से, ठीक है। अगर आप हिमाचल प्रदेश से हैं, झारखंड से हैं तो इकतालीस प्लस और फीमेल हैं तो अड़तीस प्लस अगर क्वेश्चन सही है तो आप एकदम सेफ जोन में हैं। दिल्ली, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, यूपी, बिहार से अगर आप हैं, किसी भी राज्य से हैं तो तैंतालीस प्लस मेल के लिए और फीमेल के लिए चालीस प्लस अगर आपके इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप फटाफट से अगले स्टेज की तैयारी में लग जाइए बिना किसी सोचे समझे। राजस्थान, हरियाणा की कट ऑफ सबसे ज़्यादा जाती है तो इसमें अगर आप मेल हैं तो चवालीस प्लस और फीमेल हैं तो चालीस प्लस। अगर आप इन कैटेगरी में बिलोंग करते हैं तो आप दनादन आगे की तैयारी चालू कर दीजिए और आपका मतलब ये क्वालिफाई होगा, जरूर होगा, ठीक है। इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं। कट ऑफ हमने बताया है, कट ऑफ इससे कम जा सकती है लेकिन इससे ज़्यादा जाने का कोई भी चांसेस नहीं है। बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं और बहुत ही एनालिसिस करने के बाद में आपको ये दिया जा रहा है, ठीक है। अब आगे देखते हैं SSF की कट ऑफ क्या जाएगी। SSF की कट ऑफ में मेल और फीमेल में हम दोनों देखेंगे। इसकी राज्यवार नहीं जाती, स्टेट वाइज नहीं जाती है, इसकी सब ऐसे ही जाती है कट ऑफ। इसमें एससी की कट ऑफ रहेगी, ये मेल क्या है, ये मेल का है और ये फीमेल का है। मेल में एससी की जाएगी छियालीस से उनचास, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा कट ऑफ जाती है इस पोस्ट के लिए। एसटी का रहेगा चालीस से छियालीस, चवालीस से छियालीस, ओबीसी का अड़तालीस से पचास और ईडब्ल्यूएस का सैंतालीस से पचास। ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, ध्यान रखना, नंबर ऑफ क्वेश्चंस, इतने क्वेश्चन सही होने चाहिए। जनरल कैटेगरी का पचास से तिरपन जाएगा। अगर फीमेल है तो आप देख लीजिए, एससी में इकतालीस से तैंतालीस, एसटी में उनतालीस से इकतालीस, ओबीसी में तैंतालीस से छियालीस, ईडब्ल्यूएस में बयालीस से पैंतालीस, यूआर और जनरल कैटेगरी में हैं आप अगर तो चवालीस से पचास नंबर क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं तो आप बेफिक्र होकर आगे की तैयारी शुरू कर दीजिए। इसके बाद में हम पोस्ट वाइज कट ऑफ ला रहे हैं, बहुत ज़्यादा एनालिसिस करना पड़ता है तो इतनी जल्दी नहीं, लेकिन कल तक हम लेके आएंगे किसी न किसी पोस्ट का कट ऑफ। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए, नहीं तो फिर नोटिफिकेशन मिलेगा नहीं आपको, ठीक है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करके जरूर बताइए और कमेंट सेक्शन में आप ये जरूर बताइए कि आपके कितने अटेम्प्ट हो रहे हैं, आपने अटेम्प्ट किए हैं, अगर पेपर दे के आए तो कितना अटेम्प्ट किया है, अगर नहीं किया है तो कोई बात नहीं, जितना करके आए आप उसको बताइए ताकि हम आगे के एनालिसिस में और ज़्यादा प्रामाणिकता ला सकें। चलिए यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं।